आचार्य जी नमस्कार। मुझे आपकी आँखें बहुत अच्छी लगती है।
आपके लिए ही हैं, आँखें कभी खुद को तो देख नहीं पाती। हुँ? मेरी आँखें आपको देखती हैं, आपकी आँखें मुझे देखती हैं और मेरी आँखों को देखती हैं तो
आप जब अंदर आए ना तो मुझे ऐसा लगा कि आपको गले लगा लूँ, लेकिन ऐसा कर सकता नहीं।
हम्म, लगा लीजिए। अरे क्यों नहीं कर सकते, सब कर सकते।
वैसे ही समाज में मेरा प्रश्न ये है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसे हम पसंद नहीं करते, लेकिन फिर भी उनको हमको सम्मान देना पड़ता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसे हम बहुत पसंद करते हैं, लेकिन उनके साथ हमें, जैसे आप आए, मैं आपको गले नहीं मिल सका, ऐसे ही ऐसे होते हैं कि जिनके साथ हमके हमको सादा सीधा व्यवहार करना पड़ता है, तो ऐसे में क्या करें?
दोनों ही मजबूरियाँ वास्तविक नहीं हैं, अपनी मान्यताओं की हैं। जो लोग सम्मान के काबिल नहीं पर आप उन्हें सम्मान दे रहे हैं, उनको भी सम्मान देना मजबूरी नहीं है, आपका निर्णय है। हम्म आप मत दीजिए सम्मान, अधिक से अधिक क्या होगा, कुछ नुकसान झेल लीजिएगा। और जो सम्मान के, प्रेम के हकदार हैं, अगर आप उनके निकट नहीं आ पा रहे तो इसमें भी मजबूरी नहीं है, आपकी मान्यता ही है। यकीन जानिए, आप गले लग जाते हम्म तो इस सत्र की शुरुआत और रसभरी हो जाती। उसमें कुछ ऐसा थोड़े ही था कि अभद्रता हो गई हम्म या अशालीनता हो गई। मैं कोई संत महात्मा थोड़े ही हूँ।
मैं बैठा था इसीलिए यहाँ पर।
हाँ तो आपका स्वागत है। जब चाहे जैसे आप हैं वैसे मैं हूँ, दोनों हाड़ मांस के पुतले हैं। कुछ बातें मैं आपसे कह रहा हूँ, कुछ बातें आप मुझसे कह रहे हैं। मैं बहुत ज़्यादा बोलता हूँ तो ऐसा लगने लग जाता है कि एक पक्ष से शायद सिखाया जा रहा है। अंदर की बात यह है कि आप यहाँ जो बैठे हैं, आपसे मैं बहुत कुछ सीखता हूँ और ये मेरा बोलना हो नहीं सकता था बिना आपके योगदान के, बिना आपकी सहभागिता के। हम्म? तो आपका मूल्य इस बातचीत में मेरे मूल्य से कुछ कम नहीं है। अंदर की बात आप जानते हैं क्या है? अंदर की बात यह है कि जिस कुर्सी पर आपने मुझे बैठा दिया है, इस कुर्सी पर बैठना अहंकार को बहुत पसंद आता है, और जहाँ आप बैठ गए हैं वहाँ बैठना अहंकार को बड़ा बुरा लगता है। इस वक्त पर ज़्यादा ताकत का, ज़्यादा काबिलियत का और ज़्यादा तारीफ का काम आप कर रहे हैं, मैं नहीं।
कैमरा देखिए किसकी ओर है, मेरी ओर है। आचार्य और उस पर भी जी कौन कहला रहा है? मैं कहला रहा हूं। ये हथियार, औजार किसको मिला हुआ है? मुझे मिला हुआ है। इस व्यवस्था ने सारी ताकत किसके हाथ में रख दी है? मेरे हाथ में रख दी है। तो मेरे अहंकार को तो मजा आ ही रहा होगा ना, ये देखो सम्माननीय बन के बैठ गए, कतई विश्व रत्न हो गए हैं। हम्म और आप अपने आप को देखिए, आप जो कर रहे हो वो सूरमा का काम है, आपका काम ज्यादा सराहनीय है। कौन चाहता है कि किसी के सामने जमीन पर बैठ जाए? कहिए, चाहता है कोई? आप भी संसार देखते हैं, दुनिया जानते हैं, पर आप बैठे हुए हैं, आधी रात का भी वक्त हो रहा है, गृहस्थ लोग हैं आप लोग, मेरी तरह तो है नहीं, आमतौर पर इस वक्त तो सो जाते होंगे, पर अभी जगे हुए हैं। हम्म मेरे लिए तो ये रोज़मर्रा की बात है इस वक्त जगे होना, पर आपने आज अपना ढर्रा तोड़ा है, तो दाद किसकी दी जानी चाहिए, मेरी की आपकी? बोलिए। मैं तो वही कर रहा हूं जो रोज़ करता हूं, मैं तो जगह ही होता हूं इतने बजे, मैं तो दो बजे तक भी जगह होता हूं, आप नहीं जगे होते, आपको तो सुबह दफ्तर पे जाना होगा या व्यवसाय पे जाना होगा, है ना? तो ऐसा क्यों सोचना कि अरे गले नहीं लग सकते, दूर के हैं, ये मजबूरी नहीं मान्यता है और व्यर्थ की मान्यता है। ठीक है? हम्म।